गाइस, BounceElectric ने फाइनली एक इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च कर दी है जिसका नाम है infinity E1। काफ़ी लोगों ने इस गाड़ी को बुक कर लिया है, काफ़ी लोग इस गाड़ी को बुक करने का सोच रहे हैं। लेकिन अगर आपके मन में शंका है कि इस गाड़ी के की फीचर्स क्या है तो आज आपको इस वीडियो में सारी डिटेल देने वाला हूँ। अगर आप सोच रहे हैं infinity E1 को परचेस करने का तो इसकी कुछ चीजें आप जान ले और फीचर्स जान ले। वीडियो को अंत तक जरूर देखना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा देना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज pricing. Bounce Infinity E1 electric scooter के प्राइस मॉड्यूल है दो, एक है विद Battery, एक है विदाउट Battery. अगर विद Battery लेते तो इसका जो लोएस्ट प्राइस है वो 68,999 है और ये जो प्राइस आपको पे करना है वो आपको पे करना पड़ेगा। और हर स्टेट का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो सब जगह डिफरेंट देखने को मिलता है। ये जो सिक्सटी एट ट्रिपल नाइन जो प्राइस दिया है इस व्हीकल का वो दिल्ली का है। रेस्ट दूसरी जगह ex showroom price differ differ है, कहीं पे 72 है, कहीं पे 79 है, डिपेंड करता है कि आप कौन से स्टेट से है। यहाँ पे आपको विद Battery के साथ जाएंगे तो यहाँ पे आपको Battery दिया जाएगा, साथ ही साथ एक पोर्टेबल चार्जर दिया जाएगा। दूसरा मोड आता है विदाउट Battery. विदाउट Battery का जो प्राइस स्टार्ट होता है वो होता है thirty six thousand ninety nine rupees ex showroom price है। लेकिन इसके साथ आपको एक पैकेज लेना पड़ेगा जो कि कंपलसरी पैकेज है, वो है सब्सक्रिप्शन प्लान। सब्सक्रिप्शन प्लान जैसे ही लोगे तभी वो आपको Battery प्रोवाइड करेंगे, अदरवाइज आपको Battery प्रोवाइड नहीं की जाएगी। दो टाइप का सब्सक्रिप्शन प्लान है, 849 एक है और एक है 1249। ये आपको सब्सक्रिप्शन प्लान देखने को मिलता है। दोनों में ही आपको जो स्वाइपेबल चार्ज है वो आपको थर्टी फाइव रुपीज पर स्वाइप लगेगा। तो ये आप समझ गए दो प्राइस मॉड्यूल। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इस व्हीकल की ऑन रोड प्राइस क्या होगी। सो गाइस, इस गाड़ी की जो ऑन रोड प्राइस होगी उसमें आप ऐड कर दीजिए फाइव थाउजेंड रुपीज जो भी एक्स शोरूम प्राइस है फॉर इंश्योरेंस, आरटीओ और रजिस्ट्रेशन भी लगेगा इस गाड़ी में, because ये हाई स्पीड स्कूटर है, 65 की Top Speed है, इस कारण से। तो यहाँ पे और पकड़ लीजिए ढाई हजार रुपए, मतलब साढ़े सात हजार रुपए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, जो कि आपकी एक्स शोरूम वैल्यू है उससे इतना एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो ये हो गई पहले हाईलाइटिंग चीज। दूसरी हाईलाइटिंग चीज की बात करें वो है इसके फीचर्स। फीचर्स में सबसे पहले चीज जो आपको देखने को मिलती है वो है swappable battery system and swappable battery network. यहाँ पे कंपनी का एक नारा है, एक टाइप से बोल सकते हो कि अगर आपकी Battery खत्म हो जाए तो आपको चार्ज करने के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा, स्वाइपेबल स्टेशन में जाके इनसे नई Battery ले सकते हैं एंड पुरानी Battery को जमा करके उसको चार्ज पे लगा के नई Battery यूज करके आप आगे बढ़ सकते हैं। आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ये स्वाइपेबल जो नेटवर्क है इसके लिए आपको एक सब्सक्रिप्शन प्लान के लिए पैसा देना पड़ेगा और पर स्वाइप थर्टी फाइव रुपीज आपको पे करना पड़ेगा। वैसे भी ये चीपर है फ्रॉम पेट्रोल, वो आप मान सकते हैं। यहाँ पे आपको इस व्हीकल में चार मोड देखने को मिलेगा, ड्रैग, रिवर्स, पावर एंड इको। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन से मोड में चलाना प्रेफर करते हैं। यहाँ पे स्मार्ट कैंपेन ऐप देखने को मिलता है और हर मोड के लिए एक ट्रैक सिस्टम दिया गया है। यहाँ पे बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं। लाइक अगर आपकी गाड़ी ले जाने की ट्राई करता है तो आपको एक अलर्ट आपके मोबाइल पे आएगा, जैसे आप देख पा रहे हैं। साथ ही साथ अगर आपकी लाइव ट्रैकिंग भी देख सकते हैं कि आपकी गाड़ी कोई ले जा रहा है, कहाँ ले जा रहा है, वो भी आप ट्रैक कर सकते हैं। आप एक बाउंड्री भी क्रिएट कर सकते हैं जिसको बोलते हैं जियो फेंसिंग। वो चीज आपको इस व्हीकल में देखने को मिलता है। इसमें एक मोड है ड्रैग मोड, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर आपकी गाड़ी पंचर हो जाती है तो ड्रैग मोड में जो स्पीड है वो एकदम ही लो है, तो ड्रैग करते वक्त आपको ज्यादा हिम्मत लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस व्हीकल में सीधा ड्रैग कर सकते हैं थ्रू ड्रैग मोड। आपको इस गाड़ी में रिवर्स और क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिलता है, हिल असिस्ट भी दिया गया है। तो ये कुछ फीचर्स है जो आपको व्हीकल में देखने को मिलता है। अब जो नेक्स्ट हाईलाइटिंग चीज की बात करें वो है इसका डिजाइन। डिजाइन बेसिकली लिया गया है 22 मोटर्स की जो फ्लो स्कूटर है वही से लिया गया है। सेम डिजाइन है, कोई भी चीज चेंज नहीं की है सिवाय Battery प्लेसमेंट। जो फ्लो थी उसका जो Battery सेटअप था वो था फ्लोर बोर्ड पे, क्योंकि वो चार्जेबल था, कोई भी स्वाइपेबल नेटवर्क पे डिपेंडेंसी नहीं थी। ये जो व्हीकल बनाई गई है infinity E1, इसमें स्वाइपेबल नेटवर्क के हिसाब से Battery प्लेसमेंट की गई है अंडर सीट में। तो यहाँ पे जो Battery प्लेसमेंट है वो अंडर सीट है। मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, फाइव कलर कॉम्बिनेशन के साथ आता है, sparkle black, comet grey, sporty red, pearl white and desert silver. तो टोटल ये पांच कलर ऑप्शन है। यहाँ पे इनफाइनाइट कस्टमाइजेबल स्किन देखने को मिलती है। अगर आपको कोई भी कस्टमाइजेशन करवाना है आपकी गाड़ी पे तो वो भी आप करवा सकते हैं। इस व्हीकल में ये खासियत बात है कि कस्टमाइजेशन बहुत देखने को मिल रहा है। यहाँ पे फ्रेम क्या यूज किया गया, फ्रेम डिजाइन किया गया इंडिया में, एक लाख किलोमीटर इसका यूज किया गया है। अंडर सीट स्टोरेज में आप हाफ फेस हेलमेट इजीली रख सकते हैं, इतना बूट स्पेस मिल जाता है। वही अगर मैं इंफोटेनमेंट सिस्टम और स्पीडोमीटर की बात करूँ तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें देखने को मिल जाती है, like ignition status, side stand status, indicator, battery SOC status, speed display, odometer reading, vehicle status, Bluetooth status, high beam status. यहाँ पे कोई टच स्क्रीन सेटअप नहीं है जैसे दूसरी गाड़ियों में, because इसका जो प्राइस है वो काफी मिनिमलिस्टिक है और जहाँ मिनिमलिस्टिक देखने को मिलता है वहाँ पे चीजें भी कम देखने को मिलती है। तो यहाँ पे भी चीजें कम है। यहाँ पे आपको फ्रंट में अलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं, बारह इंच के व्हील्स दिए गए, फ्रंट का 90 बाय 90 का टायर है, रियर में 120 सेक्शन का टायर देखने को मिलता है। अब बात करते हैं फोर्थ हाईलाइटिंग चीज, वो है इसकी परफॉर्मेंस। 65 किलोमीटर पर आवर की Top Speed है, रीजनरेटिव ब्रेक्स देखने को मिलते हैं, फ्रंट एंड रियर में डिस्क ब्रेक दिया गया है। मोटर आपको मिलती है 1.5 किलोवाट की नॉमिनल पावर के साथ एंड जो टॉर्क है वो 85 न्यूटन मीटर का टॉर्क। यहाँ पे आपको Battery स्वाइपेबल देखने को मिलती है और जो चार्जिंग टाइम है वो फोर आवर्स की है। BLDC motor दिया गया है इस गाड़ी में एंड ये IP67 rated के साथ आती है। फिफ्थ हाईलाइटिंग चीज वो है इसके डायमेंशन। डायमेंशंस भी एडिक्वेट है, दो पर्सन के हिसाब से बहुत सही है, प्रैक्टिकल व्हीकल बोल सकते हो इंडियन रोड के हिसाब से। फ्लोर बोर्ड फ्लैट है जो कि मेरे को बहुत अच्छा लगा, डेली यूज के हिसाब से इतना होना जरूरी है। रेंज थोड़ी कम लगी मेरे को 85 kilometre with a single charge. Swappable network के होने के कारण यहाँ पे एक प्लस पॉइंट बन जाता है कि आपको चार्जिंग के लिए बार बार वेट नहीं करना, पैंतीस रुपए दो, नई Battery लगाओ एंड आगे बढ़ जाओ, फुल्ली चार्ज Battery आपको मिल जाएगी। डायमेंशन की बात करें तो 1800 mm की लेंथ है, विड्थ है 780 mm, हाइट है 1150 mm, व्हील बेस है 1265 mm एंड ग्राउंड क्लियरेंस है 155 mm एंड सीट हाइट है 780 mm। It means female riders भी इस व्हीकल को इजीली चला सकते हैं। ऑलरेडी मैं बोल चुका हूँ इसका डिस्क ब्रेक है तो फ्रंट में 230 mm का डिस्क ब्रेक है, रियर में 203 mm का डिस्क ब्रेक है, सीबीएस के साथ आती है। साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम दिया गया है, अगर आपकी व्हीकल पावर में चल रही है और सडनली आपने ब्रेक दबाया तो आपका इंजन कट ऑफ हो जाता है, जिससे ब्रेक पे ज्यादा लोड नहीं आता है। तो ये एक फैसिलिटी है। तो कैसे लगा ये overall five highlighting features of Bounce Infinity E1 electric scooter. Video अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना, नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।